गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आइए हम इस वीडियो में देखते हैं मैथ क्लास एट्थ एक्सरसाइज 6.1 का Part 1। तो 6.1 का Part 1 में हमें क्या कहा हुआ है, देखो write the coefficient and constant term of each of the following expression. आपको कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म आपने फाइंड करने हैं। तो कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म आप कैसे फाइंड करेंगे, देखिए कोफिशिएंट क्या होता है आपका, जो हर एक टर्म के साथ मल्टीप्लाई में होगा। देखो इस क्वेश्चन, इस, इस क्वेश्चन में आपको कितनी टर्म गिवन है, 1 2 एंड 3, 3 टर्म्स आपको गिवन है इस क्वेश्चन में, 1 2 3, जो प्लस माइनस में गिवन है ना वो टोटल हमारे पास 3 टर्म है। देखो ये एक ये और एक ये। तो आप इनमें कोफिशिएंट देखोगे, आप कोफिशिएंट आपका क्या होगा, कोफिशिएंट का मतलब होगा कि जो आप वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई में होगा। देखो यहाँ वेरिएबल है ए बी सी, वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई में क्या है 5, यहाँ पर वेरिएबल के साथ वेरिएबल है ए बी, ए बी के साथ मल्टीप्लाई में क्या है माइनस फोर। यहाँ कोई वेरिएबल नहीं है तो वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई में देखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको ये 1 देखना है, को, को, कांस्टेंट, तो कांस्टेंट यहाँ पर 1, तो ये आपका कोफिशिएंट हो गया। और अगर कांस्टेंट टर्म की बात करें तो आप लिखोगे कांस्टेंट टर्म आपका क्या है, कांस्टेंट मतलब 5 और माइनस फोर और 1, कोफिशिएंट भी यही होगा और कांस्टेंट भी यही होगा, ठीक है ना आपको। नेक्स्ट देखते हैं, देखो सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में आपको क्या कहा हुआ है, 3 plus A square minus five B square, तो आपका कोफिशिएंट एंड कांस्टेंट टर्म ये दोनों सेम ही है, चाहे एक ही बार लिख दो। कोफिशिएंट एंड कांस्टेंट टर्म क्या होगा, देखो यहाँ पर आपके पास 3 टर्म है, 1 2 3, तो 3 एक तो 3 हो गया, और ए स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है, देखो मल्टीप्लाई में आपको ए स्क्वायर के साथ कुछ नहीं दिख रहा है, तो यहाँ कांस्टेंट क्या होगा, कुछ नहीं है तो 1। यहाँ बी स्क्वायर है, बी स्क्वायर के साथ क्या दिख रहा है 5, लेकिन साथ में माइनस बी, तो माइनस फाइव। थर्ड पार्ट देखते हैं, थर्ड पार्ट में आपको गिवन है six x square y square and minus five x square z square plus seven, तो आप लिख लोगे coefficient and constant term. Coefficient and constant term क्या होगा आपका, देखो जो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में क्या है 6, एक्स स्क्वायर जेड स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में क्या आपको गिवन है 5 और साथ में माइनस, और यहाँ पर कुछ नहीं गिवन है तो आपको देखो कांस्टेंट ही गिवन है सिर्फ 7, तो यही आपके क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट फोर पार्ट देखते हैं, फोर पार्ट में आपको क्या कहा हुआ है, minus A B plus two A square B square plus five, तो आप लिख लोगे coefficient and constant term. Coefficient and constant term क्या हो जाएगा, जो ए बी के साथ मल्टीप्लाई में है, ए बी के साथ देखो कुछ नहीं है मल्टीप्लाई में तो 1 और साथ में ये minus, A square B square के साथ क्या गिवन है 2 और साथ में ये, और ये थर्ड वैल्यू ये तो पहले से ही कांस्टेंट ही गिवन है, इसके साथ तो कुछ है ही नहीं, तो ये 5। तो यही आपके क्वेश्चन का आंसर है, बस यही हमने इसमें फाइंड करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या कहा हुआ है, देखिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या कहा हुआ है सेकंड में, classify the following polynomial as mono, monomial, binomial and trinomial. तो मोनोमियल क्या होता है देखिए अब मैं आपको बताता हूँ। आपको ये क्वेश्चन गिवन है first two x plus y, second आपको गिवन है a square plus a minus five, third आपको क्वेश्चन क्या गिवन है five x minus two y. अभी मैं इनके आंसर बताऊंगा बेटा, मैं अभी क्वेश्चन लिख रहा हूँ, ठीक है। Four number question, four number question है three a, five number question क्या गिवन है seven a b minus five a, six number question आपको क्या गिवन है एक्स स्क्वायर माइनस फाइव, ठीक है, ये आपको गिवन है। तो अब आप देखिए, देखो ये आपको two x plus y given है, तो टू एक्स प्लस वाई आपके पास इसमें कितनी वैल्यू आ गई है, टू वैल्यूज आ गई है, तो इसको हम बोलते हैं बायनोमियल, क्योंकि यहाँ पर टू वैल्यूज आ गई। और जिसमें थ्री वैल्यूज आ जाए वन टू थ्री उसको ट्राइनोमियल, जैसे ये वन टू थ्री ट्राइनोमियल, जिसमें वन वैल्यू आ जाए उसको हम बोलते हैं मोनोमियल, ठीक है। तो ये देखो इसमें वन और टू टर्म आ गया, तो ये क्या चीज़ है हमारे लिए वन और टू टर्म, तो इसे हम क्या बोलेंगे बायनोमियल, तो इसका आंसर होगा बायनोमियल। यहाँ पर थ्री टर्म आ गया वन टू थ्री, तो ये ट्राइनोमियल। और यहाँ पर आपके पास one two three, three term आ गया, तो ये भी ये ट्राइनोमियल। और इसमें आपके पास कितनी टर्म आ गया, वन टर्म आ गया, तो ये मोनोमियल। और इसमें आपके पास वन टू टर्म आ गया, तो ये बायनोमियल, ठीक है। और ये वन और टू टर्म आ गया, तो ये भी क्या हो जाएगा बायनोमियल, ठीक है। बस यही हमने इसमें फाइंड करना था, सेकंड नंबर क्वेश्चन में यही था हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा third number question. Third number question में कहा हुआ है list the like term in each of the following. आपको लाइक टर्म को जो है वो फाइंड करना है। तो लाइक टर्म क्या होती है आपकी, देखो फर्स्ट क्वेश्चन में आपको गिवन है six a thirteen b square minus का टू ए एंड ये two a square minus b square और साथ में आपको गिवन है बी सी, ठीक है ना। ये आपको वैल्यूज गिवन है। तो इसमें लाइक टर्म क्या होगी, देखो लाइक टर्म जो होगी ना वो मैं एक साथ लिख दूंगा। देखो ये सिक्स ए है और ए वाली वैल्यू कौन सी है, देखो सिर्फ ए वाली वैल्यू, क्योंकि इसमें ए है ना वेरिएबल, तो और ए वाली वैल्यू कौन सी है आप सब में देखिए, ये देखो ये तो ए स्क्वायर है, ये ए वाली वैल्यू, तो ये दोनों लाइक टर्म है। ये सिक्स ए माइनस टू ए, ठीक है। नेक्स्ट कौन कौन सी है देखो, नेक्स्ट है और कौन कौन सी है, ये thirteen b square, thirteen b square और बी स्क्वायर वाली वैल्यू कौन कौन सी है, ये रही देखो माइनस बी, तो आप लिख दो thirteen b square minus b square, ये भी हमारे लाइक टर्म है, ठीक है ना। नेक्स्ट थर्ड ये six a minus two a के साथ हो गया, थर्टीन बी स्क्वायर ये बी के साथ हो गया, टू ए स्क्वायर और बी सी, ये तो लाइक टर्म है ही नहीं क्योंकि इसमें ए स्क्वायर है इसमें बी सी, और कोई नहीं है, बस ये टू ही हमारे पास इस क्वेश्चन में लाइक टर्म है, ये भी लाइक टर्म, ठीक है ना। इस सिक्स में से जो है वो टू पेयर बने हमारे लाइक टर्म के, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है सेकंड नंबर थर्ड का। सेकंड नंबर क्या दिया हुआ है आपका थर्ड का, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स एंड ये six seven x minus two x square और ये माइनस का थ्री। तो आप इसमें लाइक टर्म लिख लोगे, like term is equal to four x square और माइनस टू एक्स स्क्वायर, देखो इसके साथ, क्योंकि ये भी एक्स स्क्वायर वाली वैल्यू है और ये भी एक्स स्क्वायर, तो आप इसके साथ लिख दोगे फोर एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स स्क्वायर। नेक्स्ट आपकी लाइक टर्म क्या होगी, माइनस का फाइव एक्स और ये seven x. Next like term क्या होगी, सिक्स और ये माइनस थ्री, ठीक है ना। तो यही हमारा क्वेश्चन का आंसर है, सिक्स और माइनस थ्री, क्योंकि ये भी कांस्टेंट है और ये भी कांस्टेंट है, ये एफ फाइव एक्स, एक्स वाली वैल्यू, ये भी एक्स वाली वैल्यू। थर्ड नंबर पार्ट इसका देखते हैं, थर्ड का थर्ड, थर्ड के थर्ड पार्ट में आपको क्या कहा होगा बेटा, two a square b square and six a square b, two a b square minus three a square b square, seven a b square और लास्ट है minus nine a square b. तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे, देखो लाइक टर्म कौन कौन सी है, देखो ये ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाली वैल्यू है और कौन सी ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाली वैल्यू है, देखिए ये तो है नहीं, ये भी नहीं है, ये है, तो और कौन सी है, बस यही two a square b square के साथ क्या लिख दोगे आप, minus three a square b square. Next like term कौन सी होगी, ये तो हो चुकी है, देखो ये भी हो चुकी है, मैंने टिक कर दिया जो हो चुके हैं। Six a square b, a square b वाली वैल्यू और कौन सी है, देखिए ए स्क्वायर बी वाली वैल्यू है, तो सिक्स ए स्क्वायर बी के साथ आप क्या लिख दोगे, minus nine a square b. Next like term क्या होगी, नेक्स्ट लाइक टर्म होगी टू ए बी स्क्वायर, इसके साथ क्या होगा सेवन ए बी स्क्वायर, ये भी हो चुका, ये भी, ये भी, ये भी, बस क्वेश्चन हमारा ये कंप्लीट। तो यही हमें कहा हुआ था लाइक टर्म वो जिनके जिनमें जो वेरिएबल सेम होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर वेरिएबल सेम है, देखो ए स्क्वायर बी स्क्वायर है यहाँ वेरिएबल, यहाँ पर भी ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो ये लाइक टर्म है, ठीक है ना। ओके स्टूडेंट, आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ है, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियोज़ में हम आगे देखेंगे। Okay student, bye, take care.